दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को देखने आए हैं तो इसका मतलब यह है कि आप भी अपने mobile के battery backup से परेशान हैं। आपके भी mobile की बैटरी जितना चलना चाहिए उतना नहीं चल पा रही है। आपके phone की battery 5000 mAh की है या 6000 mAh की या 7000 mAh की है और फिर भी आपके phone की बैटरी सुबह से शाम तक नहीं चल पा रही है, तो दोस्तों इसका कारण यह है कि अभी तक आपने अपने phone के अंदर इन सेटिंग को नहीं किए हैं जो सेटिंग आज हम आपको बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, हर phone के अंदर में accessibility नाम की एक सेटिंग होती है। accessibility के अंदर में बहुत सारे ऐसी सेटिंग होती हैं जिसे अगर आज आपने नहीं किया है तो कर लीजिए। अगर एक बार इन सेटिंग को अपने phone में कर लेते हैं तो दोस्तों आज से आपकी जो phone की बैटरी है वह 3 से 4 दिन तक चलेगी। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। चाहे आप कितना भी महंगा phone खरीद लें और आप अपने phone के अंदर में यह जो accessibility वाली सेटिंग है अगर नहीं करते हैं तो दोस्तों आपकी phone की बैटरी सुबह से शाम तक नहीं चल सकती है। तो आज की इस video में हम आप लोगों को accessibility की कुछ ऐसे हिडन सेटिंग बताएंगे जिसे आप अगर अभी अपने phone के अंदर में करते हैं तो दोस्तों आपकी phone की बैटरी पूरे 3 दिन तक चलने से कोई नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों आइए इस video में हम आप लोगों को यही बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले हम आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे इस video को पहली बार देख रहे हैं तो इस video को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ इस घंटी के बटन पर दबा के ऑल के ऊपर में क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों आइए इस video को शुरू करते हैं और बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने accessibility setting से अपने battery backup को। तो आइए दोस्तों बताते हैं कि क्या करना है। देखिए दोस्तों, आपके पास चाहे किसी भी कंपनी का phone है, उस phone के जो मेन सेटिंग है उस मेन सेटिंग पर क्लिक करना है। जैसे मेन सेटिंग पर क्लिक करेंगे दोस्तों, सेटिंग कुछ इस प्रकार से आपको खुलकर सामने आ जाएगी। इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे, आप लोगों के यहाँ पर एक accessibility नाम की सेटिंग होगी। बहुत से phone में एडिशनल सेटिंग के अंदर में accessibility setting होता है और बहुत से phone में डायरेक्टली accessibility setting आपको दिखेगा। तो दोस्तों कुल मिलाकर आपको accessibility setting को ढूंढना है और सेटिंग क्लिक करेंगे। आप लोगों को इस तरीके से नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर एक एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। यह पहली सेटिंग है, ध्यान से सीखिएगा। यहाँ एडवांस सेटिंग पर जब आप क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पर फ्लैश नोटिफिकेशन का एक सेटिंग है, इस पे क्लिक करना है। जब इस पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर क्या देखेंगे कि कैमरा फ्लैश नोटिफिकेशन ऑन है और स्क्रीन फ्लैश नोटिफिकेशन ऑन है।
दोस्तों इसको ऑन होने से हमारे जो फ़ोन की बैटरी है वह बहुत ही ज़्यादा कटती है। आप देख सकते हो कि बैकग्राउंड में यहाँ पे रह रह के यहाँ पर एक लाइट जल रही है पीछे येलो कलर की। दोस्तों इस बटन को ऑन होने से हमारी सच में फ़ोन की बैटरी बहुत ज़्यादा कंज्यूम होती है। तो आपको यह दोनों सेटिंग को बंद करना है। इस सेटिंग से होता क्या है पहले समझिए। जैसे कि कैमरा फ्लैश नोटिफिकेशन, अगर कैमरा फ्लैश पर कोई भी नोटिफिकेशन आती है तो दोस्तों यह जो है लाइट कुछ इस प्रकार से ब्लिंक होगी, जिससे आपके फ़ोन की बैटरी खत्म होगी। तो आपको इसको बंद कर देना है। उसके बाद में स्क्रीन फ्लैश नोटिफिकेशन, स्क्रीन पर भी आपको लाइटिंग होगी कुछ इस प्रकार की। तो दोस्तों यह जो सेटिंग है बहुत बैटरी को खर्च करती है, तो इनको बंद कर दीजिएगा। बंद कर दीजिएगा, यहाँ पे कोई भी एक्टिविटी नहीं होगी और आपकी फ़ोन की बैटरी यहीं से 30% बचना स्टार्ट हो जाएगी। तो यह सेटिंग आप अपने सेटिंग में जरूर कर लीजिएगा। अब साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर दूसरी सेटिंग करनी है। दूसरी सेटिंग क्या करनी है ध्यान से देखिए। दूसरी सेटिंग के लिए आपको फिर से एडवांस सेटिंग पर जाना है। एडवांस सेटिंग पर जाएंगे तो दूसरी सेटिंग आपको यहाँ पर मिलेगी नोटिफिकेशन रिमाइंडर का। आपको इसके ऊपर में क्लिक करना है। दोस्तों जब इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो यह सेटिंग पहले से ऑन होगी। दोस्तों इस सेटिंग को ऑन होने से होता क्या है, जैसे कि आपके फ़ोन में कोई मैसेज आ गया है और आप उस मैसेज को नहीं देखे हैं तो हर तीन मिनट के बाद आपको एक रिमाइंडर भेजेगा। यानी कि उसी मैसेज को अगर आपने नहीं देखा है तो तीन मिनट के बाद एक फिर से आपको एक नोटिफिकेशन आएगा उसी मैसेज का, जब तक आप देखते नहीं हो। अगर यह बटन आपके फ़ोन में ऑन है तो दोस्तों जब तक उस मैसेज को आप नहीं देखते हैं तो बार-बार हर तीन मिनट पर यह आपको एक रिमाइंडर भेजेगा, जिसके कारण आपकी फ़ोन की बैटरी खर्च होगी। बार-बार मैसेज आएगा, एक ही मैसेज बार-बार आएगा तो बैटरी तो खत्म होगी ही होगी। तो आप लोगों को यह जो नोटिफिकेशन रिमाइंडर का बटन है ना, इसको बंद कर देना है। इससे दोस्तों क्या होगा कि अब बार-बार आपको एक ही मैसेज आपका फोन नहीं भेजेगा। तो यह दूसरी सेटिंग थी, आप लोगों को जरूर कर लेना है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर तीसरी सेटिंग की। तीसरी सेटिंग है दोस्तों, आप देख सकते हैं इंटरेक्शन। यहाँ पर आप देख रहे हैं पढ़ रहा है इंटरेक्शन, इसके ऊपर में आपको क्लिक करना है। दोस्तों जब इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक सेटिंग है आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल, इसके ऊपर में आपको टैप कर देना है। दोस्तों जब इसके ऊपर में टैप करेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि दो सेटिंग है जो ऑन हुआ होगा, आप अपने फ़ोन में देखना। पहला है रीड कॉलर नेम अलाउड और दूसरा है आंसर ऑटोमेटिकली। दोस्तों अगर यह दो सेटिंग ऑन है उससे दोस्तों होता क्या है, जैसे कि अगर ये जो सेटिंग है आंसरिंग ऑटोमेटिकली का, अगर यह सेटिंग ऑन है और आप कहीं पर जा रहे हो, जैसे कि बाइक चला रहे हो या ड्राइव कर रहे हो या कहीं भी आप रोड पर जा रहे हो और आपको अगर कोई फ़ोन करता है तो दोस्तों आप उसके फ़ोन को आप रिसीव भी नहीं करेंगे तो दो सेकंड के अंदर में आपका जो कॉल है ऑटोमेटिक रिसीव हो जाएगा।
अगर आपका फ़ोन पॉकेट में है और आप ट्रैफिक पर हैं, चाहे रोड पर हैं, और आपका फ़ोन ऑटोमेटिक अगर कॉल उठ जाएगा तो अंदर ही अंदर आपका फ़ोन चालू रहेगा और आपकी बैटरी अंदर ही अंदर ख़त्म होगी। तो यह जो बटन है ना, इसको आपको बंद कर देना है। इस बटन को बंद करने से जब तक आप अपने कॉल को नहीं उठाएंगे तब तक आपका कॉल नहीं उठेगा। तो यह सेटिंग को ज़रूर बंद कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर एक सेटिंग और है, रीड कॉल नेम अलाउड। इसका मतलब यह है कि जब आपके नंबर पर किसी का कॉल आता है तो दोस्तों उसका नाम लेकर, यानी फ़ोन चिल्ला चिल्ला कर उसका नाम लेता है, जिससे दोस्तों आपकी फ़ोन की बैटरी ख़त्म होती है। तो यह जो रीड कॉलर नेम अलाउड है इसको भी बंद कर दीजिएगा। इस सब को बंद करने से दोस्तों आपकी फ़ोन की बैटरी बहुत अच्छा बचेगी। तो यह तीसरी सेटिंग थी। तीसरी सेटिंग से आप इन सारी चीज़ों को कर लीजिएगा। दोस्तों अब हम बात करते हैं चौथी सेटिंग की। चौथी सेटिंग का नाम है दोस्तों, आप यहीं पर देख सकते हो, विजिबिलिटी इन्हेंसमेंट। यहाँ पर सेटिंग है ना, इसके ऊपर में क्लिक करना है। जब इसके ऊपर में क्लिक करेंगे, नीचे की ओर बढ़ेंगे तो यहाँ पर मैग्नीफिकेशन का एक सेटिंग दिखेगा। इस मैग्नीफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैग्नीफिकेशन शॉर्टकट की एक बटन होगी। बहुत से भाई के फ़ोन में यह बटन ऑन होता है। तो दोस्तों इस बटन को ऑन होने से प्रॉब्लम क्या आता है, जैसे कि मान लीजिए जब हम अपने स्क्रीन को किसी इस तरीके से टैप करेंगे तो हमारा स्क्रीन जूम हो जाएगा। देखिए इस तरीके से, देखिए जूम हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा और ये स्क्रीन कुछ तरीके से काम करेगा ही नहीं। जैसे मान लीजिए हम कोई भी चीज़ को जब बड़ा स्क्रीन करते हैं तो स्क्रीन पर जैसे टैप करेंगे ना, स्क्रीन इस तरीके से जूम हो जाएगा, जूमिंग आउट बहुत ज़्यादा हो जाएगी, हमारा जो फ़ोन है ना सच सही से वर्क नहीं करेगा। तो यह सेटिंग को दोस्तों आपको फ़ोन में ऑन करके नहीं रखना है, इस सेटिंग को आपको इस तरीके से बंद कर देना है। इस सेटिंग को बंद कर कर रखेंगे तो आपकी फ़ोन की बैटरी बहुत हद तक बचेगी। तो यह सेटिंग आज अगर आप अपने फ़ोन के अंदर में करते हैं तो दोस्तों सच में आपकी जो फ़ोन की बैटरी है ना वो बहुत अच्छा बचेगी। तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को सेटिंग, accessibility setting के कुछ हिडन ट्रिक के बारे में बता रहे थे। अगर हमारी वीडियो से थोड़ी सी भी कुछ सीखने को मिला होगा तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई और नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।